इस स्वास्थ्य केंद्र का ये हिस्सा जो है, यहाँ सूअर के बच्चे जो हैं ये रहते हैं, यानी कि सूअर और सूअर के बच्चे भी जो हैं इस स्वास्थ्य केंद्र में रहते हैं।
हुआ है, मकई का पे ठठेर रखा हुआ है, उसके बाद गाय का गोईठा रखा हुआ, भैंस का सुगर पा, पालन केंद्र है, सुगर का बच्चा रहता है। माने जिसको मन है वो अपने मन मर्जी से इसको यूज कर।
बिहार के ज़्यादातर स्वास्थ्य केंद्र जर्जर हालत में हैं और बदहाली की कहानी कह रहे हैं। इस वक्त हम saharsa ज़िले के बनमा इटहरी प्रखंड में, में सुगमा गांव में मौजूद हैं और आपको एक ऐसी तस्वीर दिखा रहे हैं जो देखकर किसी को भी जो है वो शर्म आ सकती है। मेरे पीछे जो आप ये देख रहे हैं ये एक अतिरिक्त स्वास्थ्य केंद्र है और जो यहाँ के स्थानीय लोग बता रहे हैं कि नब्बे पंचानवे के वक्त में, यानी कि लालू राज में ये इस स्वास्थ्य केंद्र का जो है वो उद्घाटन हुआ था, ये बनकर तैयार हुआ था। और जब ये बन के तैयार हुआ था तो यहाँ के रहने वाले आसपास के कई गांव के लोगों को लगा होगा कि उन्हें एक वरदान मिला है जी और अपना इलाज वो पास में ही करा पाएंगे। लेकिन आज इस स्वास्थ्य केंद्र की क्या हालत है ये देखकर किसी को भी जो है वो शर्म आ सकती है। इस वक्त हम देखिए स्वास्थ्य केंद्र के अंदर मौजूद है, न खिड़की है न दरवाजे हैं और कहने को ये स्वास्थ्य केंद्र है। सरकार की फाइलों में ये स्वास्थ्य केंद्र ज़रूर मौजूद है, लेकिन वास्तविकता ये है कि ज़मीनी हकीकत ये बताती है कि इस स्वास्थ्य केंद्र में फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। जैसा कि मैंने बताया, इस स्वास्थ्य केंद्र में ना तो दरवाज़ा आपको दिख रहा होगा, न खिड़कियां दिख रही हैं, न डॉक्टर हैं, न नर्स हैं, न दवाइयाँ हैं। लेकिन यहाँ है क्या? तो यहाँ मवेशियों का भूसा है, गोबर के उपले हैं और सूअर का चारा, और सूअर यहाँ पे रहते हैं। चारों तरफ आप देख लीजिए किस तरीके से बदहाली की कहानी ये स्वास्थ्य केंद्र बता रहा है। इस तरफ भी आप देखिए, इस तरफ भी मवेशियों का चारा है, दरवाजे खिड़कियाँ कभी लगता है लगे ही नहीं इस स्वास्थ्य केंद्र में। और गांव के लोग इस खाली जगह का इस्तेमाल अपने तरीके से कर रहे हैं। और दूसरी तरफ आपको लिए चलते हैं, इसी स्वास्थ्य केंद्र का एक और हिस्सा है। यहाँ पर आप देखिए कि गाय का चारा तो रखा ही है, इस तरफ देख लीजिए, इस स्वास्थ्य केंद्र का ये हिस्सा जो है यहाँ सूअर के बच्चे जो हैं ये रहते हैं, यानी कि सूअर और सूअर के बच्चे भी जो हैं इस स्वास्थ्य केंद्र में रहते हैं। और ये हकीकत है बिहार के इस स्वास्थ्य केंद्र की, जहां मरीज़ का तो नामो निशान नहीं है, डॉक्टर नर्स दवाएं कुछ भी नहीं है, लेकिन बदहाली और बेबसी की कहानी ये स्वास्थ्य केंद्र जो है वो कह रहा है, जहां पर पूरी की पूरी ये जो भवन है वो खंडहर में तब्दील हो चुका है। कुछ स्थानीय लोग मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
धीरेन्द्र कुमार झा।
आप क्या हैं यहाँ पे?
हम ग्रामीण हैं यहाँ पे।
ग्रामीण हैं।
जी हाँ।
ये स्वास्थ्य केंद्र कभी शुरू हुआ?
नहीं नहीं, इसे नहीं, सिर्फ बिल्डिंग बना, शुरू कभी नहीं हुई।
डॉक्टर आते हैं?
N M N M N N M है यहाँ, तो वो कभी कभी आती है और बाहर से चली जाती है, यहाँ कोई नहीं आई है।
कोई नहीं आता।
यहाँ कोई मैं डॉक्टर वगैरह कोई कभी कभी नहीं। करीब उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में बिल्डिंग बना है, उसके बाद आज तक कुछ माने इसमें कोई प्रक्रिया स्वास्थ्य का नहीं हुआ, नहीं डॉक्टर बैठा, नहीं नर्स बैठा, कोई नहीं।
तो आप लोगों को यानी कि ग्रामीणों को इलाज के लिए फिर आप लोग कहाँ जाते हैं?
हम लोग बगल में पी एच सी सोनबरसा है, वहाँ जाते हैं, वहाँ भी नहीं के बराबर है। saharsa जाते हैं, प्राइवेट से दिखाते हैं। बहुत यहाँ बहुत मतलब विकट स्थिति है। अगर थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी किसी प्रकार का अगर महामारी या हो तो यहाँ लाश गिनने वाला नहीं होगा।
Saharsa में एडमिट भी नहीं लिया जाता है।
बहुत खराब स्थिति, भगवान भरोसे चल रहा है हम लोग का। सरकार के तरफ से जो भी है खोखला दावा हो रहा है, कुछ का ग्राउंड पे कोई काम नहीं हो रही है।
आप लोग आइए, आप लोग युवक हैं, आपका क्या नाम हुआ?
अंकित कुमार सिंह।
अंकित, ये बताइए, कभी देखा इस अस्पताल को यानी कि स्वास्थ्य केंद्र को काम करते हुए? कभी डॉक्टर, नर्स, दवाइयाँ?
जैसे हमसे बड़े भाई बता रहे हैं, सिर्फ पेपर वर्क होता है, ज़मीनी हकीकत में आज तक यहाँ कार्य नहीं हुआ है।
इलाज के लिए कहाँ जाते हो तुम लोग?
नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र सोनबरसा जाते हैं, लेकिन वहाँ भी एडमिट नहीं लिया जाता है, जो हमारे अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। सुगमा दर दर भटकना पड़ता है यहाँ ग्रामीणों को।
saharsa, पटना, दरभंगा।
तो देख सकते हैं गांव के लोग खुद बता रहे हैं कि जब से ये स्वास्थ्य केंद्र बनकर तैयार हुआ है तब से यहाँ पर न इन्होंने डॉक्टर को देखा है न नर्स को देखा है। सिर्फ कागज़ी कार्रवाई के लिए कभी कभार नर्स या डॉक्टर यहाँ पे आते हैं, लेकिन यहाँ आकर वो क्या करते होंगे, ये जर्जर भवन जो है ये खुद इसकी गवाही देता है। स्वास्थ्य केंद्र कभी खुला ये वाला?
नहि सर, नहि खुललै यऽ। पेशेंट बहुत दिक्कत भए रहल छै एना तऽ एकटा खुलना चाही सर। बहुत दिक्कत, गरीब लोग छै, बहुत दिक्कत छै। भला बुरा सब जाइ छै सर, सोनबरसा, saharsa.
तो इसका इस्तेमाल फिर कैसे करता है आप लोग, गांव वाले लोग?
गाँववला लोकके जकर सर लेने छै तऽ उएह सब ने कप्चर करने छै। हमरा आरके सर छियै कोनो बात।
क्या क्या है इसमें रखा हुआ?
हे यऽ सर, भूसा करसी।
गोइठा
गौठा एहिपर सुगड़ी।
सुगर का पालन केंद्र,
हाँ, और की रहतै सर?
क्या क्या है इस, इस
इसमें भूसा रखा हुआ है, मकई का पे ठठेर रखा हुआ है, उसके बाद गाय का गोईठा रखा हुआ, भैंस का सुगर पा, पालन केंद्र है, सुगर का बच्चा रहता है।
कुछ ठठेर।
माने जिसको मन है वो अपने मन मर्जी से इसको यूज करा। सरकार के तरफ से इससे पहले भी इससे पहले भी पत्रकार लोग बहुत बार इसका फोटो ले गया है, पेपर में निकला है, फिर भी प्रशासन की ओर से कभी कोई तरह का यहाँ नहीं निरीक्षण हुआ, नहीं कोई तरह का पेपर वर्क हुआ, नहीं कोई आया देखने के लिए।
ई तऽ सर हॉस्पिटले रहबे करै।
पूरा माने सिस्टम जो है कागज़ पर चल रहा है बिहार में।
बहुत बार सिविल सर्जन को यहाँ से आवेदन दिया गया है
तो
दिया गया
सर,
हम्म
जी।
सिविल सर्जन को आवेदन दिया गया है, हमारे सिमरी बख्तियारपुर अनुमंडल के जो एस डी ओ साहब उनको आवेदन दिया गया है, और हम हम लोगों के जो saharsa के जो डी एम उनको भी आवेदन दिया गया है। रकबा भी उनको बता दिया गया है कि पूरे सहुरिया पंचायत में सिर्फ इकलौता यह स्वास्थ्य केंद्र बना था जब सुगमा पंचायत के नाम से था, लेकिन अभी तक यहाँ पे ना ही कोई एन एम आती है, ना ही कोई। एक तो सर देख ही रहे हैं घर का हाल क्या है,
कितने गांव हैं यहाँ पे, कितनी आबादी क्या है?
यहाँ का इस, इस, पहले सुगमा पंचायत था, अभी सोहरिया पंचायत का आबादी लगभग अट्ठाईस लाख अट्ठाईस हज़ार है। अट्ठाईस तीस हज़ार का आबादी में ये एकलौता ये स्वास्थ्य केंद्र है, उसमें भी उसका जो हाल है, आज तक नहीं डॉक्टर बैठा नहीं नर्स बैठा, और पूरा प्रशासन की ओर से कभी किसी प्रकार का होल चुकी, जबकि बहुत हम लोग भी दिए हैं आवेदन वगैरह, बहुत मतलब पेपर वर्क भी करवाए हैं, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं।
इकलौता यह है। बहुत बार आवेदन भी दे चुके हैं, संतावना मिला है कि होगा होगा, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हो पाया।
फिर
चलिए, तो गांव वाले बताते हैं कि उन्होंने कई बार इस स्वास्थ्य केंद्र को शुरू कराने के लिए जो है वो कोशिश की, बड़े बड़े अधिकारियों को जो है वो आवेदन उन लोगों ने किया, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ नहीं हुआ। और इनका कहना है कि यहाँ की आबादी जो तकरीबन अट्ठाईस से तीस हज़ार की है और उसके लिए ये एकमात्र स्वास्थ्य केंद्र जो है वो बना था, लेकिन आज इस भवन की हालत को देखकर खुद अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये स्वास्थ्य केंद्र खुद कितना बीमार है और इसे ही सबसे पहले इलाज की ज़रूरत है ताकि ये शुरू किया जा सके।
स्वास्थ्य केंद्र का आगे का जमीन जो है वो भी अतिक्रमित हो गया।
लेकिन हालात इतने बुरे हैं और सिर्फ ये इकलौता ही ऐसा स्वास्थ्य केंद्र नहीं है, बिहार के कई सारे स्वास्थ्य केंद्र हैं जिनकी हालत बेहद खस्ता हाल है, ख़राब है और अपनी बदहाली की कहानी वो स्वयं बताते हैं। कैमरा पर्सन आनंद कुमार और धीरज कुमार सिंह के साथ रोहित सिंह, गांव सुगमा, saharsa.